दोस्तों ओम नमः शिवाय, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों यदि आप डेली का राशिफल देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। यहां आपको डेली का राशिफल मिलेगा, साथ ही शुभ अंक, भाग्यशाली रंग और साथ में उपाय आपको जानने को मिलेंगे। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 28 जुलाई 2024 के धनु राशिफल के बारे में। सबसे पहले जानेंगे आज का पंचांग कैसा होगा। 28 जुलाई 2024 श्रावण माह का कृष्ण पक्ष का रविवार का दिन होगा। अष्टमी तिथि शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगी। इसके बाद नौमी तिथि शुरू हो जाएगी। अश्विनी नक्षत्र सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा, फिर भरणी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। शूल योग शाम आठ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा, इसके बाद गढ़ योग शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव कर्क राशि में विराजमान होंगे, यानी आपके आठवें घर में स्थित होंगे और यहाँ से आप आपके धन के घर में यानी दूसरे घर पर दृष्टि डालेंगे। चंद्रदेव मेष राशि में विराजमान होंगे आपके पांचवें घर में और यहाँ से लाभ भाव पर यानी ग्यारहवें भाव पर दृष्टि डालेंगे। राहु काल का समय शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से शाम सात बजकर छः मिनट तक रहेगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर सात मिनट से बारह बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। यहाँ चंद्रमा मेष राशि में स्थित है, जो आपको असीम ऊर्जा और जीवन के प्रति उत्साह से भर देती है। आपका कल्पनाशील और मनोरंजक स्वभाव चमकेगा। आपकी बुद्धिमत्ता और ज्ञान आज सबसे बड़ी संपत्ति है, इसलिए अपनी अंतरात्मा पर भरोसा रखें, साहसिक कदम आगे बढ़ाएं, दिन की गतिशील ऊर्जा को अपनाएं और अपनी साहसिक भावना को रोमांचक अवसरों की ओर ले जाने दें। इस दौरान आपके अंदर ऊर्जा का स्तर उच्च होगा। आप जिस कार्य को करेंगे उसमें सकारात्मक परिणाम मिलने की संभावना ज़्यादा रहेगी। आपका स्वभाव काफ़ी अच्छा होगा, लोग आपसे मंत्रमुग्ध होंगे, आपका सम्मान करेंगे, समाज में आपका कद बढ़ेगा। ऐसे में आपके लिए आज का शुभ अंक छः होगा, शुभ रंग नारंगी होगा और शुभ समय सुबह ग्यारह बजे से दोपहर बारह बजकर तीस मिनट तक का होगा। ऐसे में आप अपने सभी महत्वपूर्ण कार्यों को कर सकते हैं जिनका आपको सकारात्मक परिणाम मिलने की पूरी संभावना होगी। यह अवधि आपके पेशेवर संबंधों के माध्यमों से व्यक्तिगत विकास का एक अनूठा अवसर प्रस्तुत करती है। आप देखेंगे कि सहकर्मियों और आकाओं के साथ भावनात्मक बंधन गहरे होंगे। याद रखें, यहाँ उत्पन्न होने वाली किसी भी संघर्ष या असहमति से निपटने के लिए स्पष्ट संचार आवश्यक है। आवेगपूर्ण निर्णय लेने से सावधान रहना होगा, क्योंकि इससे अस्थायी असफलताएं हो सकती हैं। इसके बजाय अपनी टीम के भीतर गहरे संबंध और विश्वास बनाने पर ध्यान केंद्रित करें। धैर्य और प्रयास महत्वपूर्ण होंगे। इस दौरान ऑफिस में भी आपको पुरस्कृत किया जा सकता है, आपके कार्य की सराहना होगी।
आप अपने कार्य क्षेत्र में सफलता की ओर आगे बढ़ते हुए दिखाई देंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में भी सुधार होगा। आपके अंतर्निहित नेतृत्व गुणों और संतुलन को बढ़ावा मिलेगा, जिससे वित्तीय उन्नति का मार्ग प्रशस्त होगा। विवेकपूर्ण चुनाव करने की आपकी क्षमता बढ़ेगी, जिसके परिणाम स्वरूप अधिक धन प्राप्त होगा। धर्मार्थ प्रयासों में भाग लेने से न केवल आपकी भविष्य की वित्तीय स्थिति में सुधार होगा, बल्कि गहरी संतुष्टि भी मिलेगी। व्यापार की गति तेज होगी, विशेष रूप से वस्तुओं में जो महत्वपूर्ण कमाई का प्रमुख मौका प्रदान करती है। इस दौरान खर्चे भी अधिक होंगे, खर्चों पर ध्यान रखना होगा। आपकी कुल संपत्ति बढ़ने की संभावना रहेगी, अच्छा रिटर्न मिलेगा। तो ऐसे में आत्मविश्वास बनाए रखें, अंतर्ज्ञान पर भरोसा रखें, सफलता अवश्य प्राप्त होगी। चंद्रमा आपके पांचवें घर में है, तो ऐसे में चंद्रमा की स्थिति आपको खुश मिजाज बनाएगी। बल्कि यह समय प्रेम संबंधियों के लिए काफ़ी अच्छा होगा। आप में प्रेमाकर्षण भी पर्याप्त मात्रा में होगा। आप मनोरंजन और सुख सुविधाओं की तरफ आकृष्ट होंगे, इन्हें पाने का प्रयास भी करेंगे। परिवार के साथ समय देंगे, बच्चों के साथ समय बिताएंगे। आपके ज्ञान में वृद्धि होगी। आप बुद्धिमान होने के साथ साथ निडर भी होंगे और आपकी जो सोच है वो दूरदृष्टि होगी। छात्रों को इस दौरान बेहद शुभ परिणाम की प्राप्ति होगी। यह समय आपके जीवन में काफ़ी बड़ा बदलाव ला सकता है। इस दौरान धार्मिक कार्यों में, गुप्त विद्याओं में आपकी अच्छी खासी रुचि होगी। धर्म कर्म के कार्यों में आपकी सहभागिता होगी, जिससे आपका समाज में कद बढ़ेगा, मान सम्मान बढ़ेगा। आप दान पुण्य के कार्य करते हुए नजर आएंगे। खेल और कला से भी आपका गहरा लगाव होगा, तो आप जीवन काल में बहुत बड़ी तरक्की करेंगे। जीवन साथी के साथ किसी कार्य क्षेत्र में अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी, जो आपकी आर्थिक स्थिति में इजाफा करेगी। यानी ये जो समय होगा उन्नति भरा होगा। सरकारी सेवा से जुड़े लोगों के लिए बहुत अच्छा समय है। पिता के साथ संबंध मजबूत होंगे। काम में पूरी तरह फोकस करेंगे। उधार लिया हुआ धन वापस करने से आपका मन प्रसन्न होगा। योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्य लाभदायी साबित होंगे। इस दौरान व्यवसाय से बड़ा लाभ मिला मिलने के योग बनेंगे। रचनात्मक कार्यों में मन नहीं लगेगा। साझेदार के प्रति अपना व्यवहार अच्छा रखें। अवसरों का उचित लाभ उठाने की कोशिश करें। धन को लेकर किसी पर ज़्यादा भरोसा ना करें।
रविवार को मन कुछ अशांत रहेगा, तो ऐसे में धैर्य अवश्य रखें। इस दौरान परिवार में कोई धार्मिक कार्यक्रम हो सकता है, किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के योग बन सकते हैं। इस दौरान दिन की शुरुआत में कुछ नकारात्मक सूचना प्राप्त हो सकती है, तो ऐसे में मन परेशान हो सकता है, तो धैर्य रखें। दायित्वों को पूरा करने में आप सफल होंगे। किसी शुभ समाचार मिलने से पारिवारिक वातावरण भी अच्छा रहेगा। शाम के समय थोड़ा आराम करें। बिना किसी की मदद के भी आप धन कमा पाने में सक्षम हो सकते हैं। बस आपको खुद पर विश्वास करने की आवश्यकता होगी। किसी धार्मिक स्थल या संबंधी के यहाँ जाने की संभावना है। अपने साथी के साथ बाहर जाते वक्त ठीक तरह से व्यवहार करें। अगर आप शादीशुदा हैं और आपके बच्चे भी हैं तो वो आज आपसे शिकायत कर सकते हैं क्योंकि आप उनको पर्याप्त समय नहीं दे पाते। जन्मदिन भूलने जैसी किसी छोटी सी बात को लेकर जीवन साथी से तकरार संभव है, लेकिन अंततः सब ठीक हो जाएगा। कारोबार में मुनाफा इस राशि के कारोबारियों के लिए आज सुनहरे सपने के सच होने जैसा होगा, यानी आपको मनचाहा परिणाम प्राप्त होगा जो आपकी झोली को खुशियों से भर देगा। धन धान्य में वृद्धि होगी। मां लक्ष्मी की कृपा दृष्टि आप पर बनी होगी। आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होगी, यानी स्वास्थ्य में भी सुधार होगा। धन संपत्ति के मामले में समय आपके पक्ष में होगा। व्यवसाय में भी अच्छी बढ़त देखने को मिलेगी, जिससे आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। परिवार का पूरा सपोर्ट मिलेगा, भाई बहन का पूरा सपोर्ट मिलेगा। आपसी रिश्ते अच्छे होंगे। वैवाहिक जीवन में खुशियां दस्तक देंगी। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी दोस्तों।